Bigg Boss 18 भाई चलो बात करना बहुत ज़रूरी है आज, है ना? जिस तरीके से सारा ने आज घर में आतंक मचाया था, टाइम का तांडव नहीं, सारा का तांडव। आज के एपिसोड का नाम होना चाहिए सारा का तांडव। भाई सारा क्या किया है तुमने? पूरे घर में तुमने तो कोहराम मचा के रख दिया है। लड़की? लड़की नहीं, दो बच्चों की माँ है सारा, अपने बच्चों को छोड़ के आई है। चलो बात करते हैं। अच्छा ये श्रुतिका और दिग्विजय क्या बात कर रहे थे भाई? मैंने तो अपने कान बंद कर लिए थे इनकी बात सुन के। क्या है मतलब ये कौन सा फन है जहाँ पे ये वैरायटी बता रहे थे? हद है। तो श्रुतिका और दिग्विजय वाली बात हम नहीं करते हैं। हालाँकि वो फन था, बहुत सारे लोगों ने सुना होगा, मैंने नहीं सुना बिल्कुल। मैंने अपने कान ही बंद कर लिए कि ये जो वैरायटियों की बात कर रहे थे ना, मैंने वैरायटी सुनी, उसके आगे मैंने कुछ भी नहीं सुना। मैंने बिल्कुल अपने कान में उंगली लगाई और कहा कि भाई मैं नहीं सुन सकती। चलिए फिर उसके बाद बात करते हैं कि घर के अंदर हुआ है टास्क। ये टास्क बिग बॉस थर्टीन में भी कराया गया था। मैं कई बार ही अपनी वीडियोस में बता चुकी हूँ कि थर्टीन से बहुत सारी चीज़ों को कॉपी किया गया। बहुत सारी क्या, मुझे तो ऐसा लग रहा है कि ये जो पूरा का पूरा सीज़न है, इसको थर्टीन बनाने की मेकर्स पूरी ट्राई कर रहे हैं कि किसी भी तरीके से ये थर्टीन के आसपास भी पहुँच जाए। लेकिन देखो थर्टीन कैसे पहुँच सकता है भाई? वहाँ पे शुक्ला था, आसिम था, पारस था, सबका अपना अपना ह्यूमर था, सबके सब अपने अपने में ओरिजिनल नज़र आते थे और कुछ फ्रेश चीज़ देखने को मिलती थी। यहाँ हैं, यहाँ वाले भी अच्छे हैं, इस सीज़न में भी कुछ अच्छे लोग आए हैं, लेकिन फिर भी थर्टीन से कंपैरिजन नहीं कर सकते। हालाँकि मेकर्स तो पूरी ट्राई कर रहे हैं, क्योंकि आज जो टास्क कराया उन्होंने वो वाला टास्क भी थर्टीन में हो चुका था, जहाँ पे शुक्ला ही संचालक बना हुआ था, अगर आप सबको याद हो तो। इस बार विवियन संचालक बने हुए थे। तो यहाँ पे जैसे ही टास्क शुरू हुआ वैसे ही चाहत और श्रुतिका बाहर हो गई, क्योंकि उन लोगों के हाथ से छूट गया। वो छूटा नहीं, आई थिंक उन्होंने हाथ एक्सचेंज कर लिया, तो इस तरीके से उनके हाथ से छूट गया। और रजत ने इतनी तेज से खींचा, सोचा कि भाई छुड़ा दूं मैं सारा को। रजत वो मेरे को लग रहा है ना, ये जो टाइम ऑफ गॉड की डंडी बिग बॉस ने दी थी, ये जो स्टिफर या पता नहीं क्या बोल रहे थे, स्टाफर, ये इतना कमज़ोर था कि मतलब खींचने से ये टूट गया। तो रजत ने खींचा, हाँ, लेकिन ये भी मान सकते हैं कि रजत ने खींचा क्योंकि रजत के हाथ में भाई जान है, वो, वो खड़ा होता है। अभी वो टीवी पे इतना लंबा चौड़ा दिखता है, तो अगर वो सामने खड़ा होगा तो इट मीन्स कि वो लंबा चौड़ा तो है भाई। तो क्या कहते हैं, उसके हाथ में जान है और उसने खींचा तो वो बिल्कुल ही बाहर निकल गया और इस तरीके से रजत भी बाहर हो गया। अब दो लोग बचते हैं, आ, नहीं सारा को कैसे बोल सकते हैं। सारा ने अपने हाथ को वो जब टूट गया तो वहाँ से वो थोड़ा नीचे लेके आई और इतने में सारे घर वाले चढ़ गए कि सारा ने अपने हाथ को थोड़ा सा ऊपर करके वो उठा के दूसरी जगह पे रखी है। और इसके बाद जो कहानी शुरू हुई है, कहानी शुरू ही यहीं से हुई है कि सारा कैसे भी करके तो थोड़ी सी अपने आप को नॉर्मल करके आई थी टास्क करने के लिए, लेकिन फिर से वही हुआ उसके साथ, उसका हाथ थोड़ा सा उठ गया और सबने नोटिस कर लिया इस बात को, और ये बात सारा को बिल्कुल पसंद नहीं आई है। और विवियन ने क्लियरली कह दिया कि सारा जी आप आउट होती हो। देखो उसको विवियन से इतनी ज़्यादा तकलीफ़ हो चुकी है ना, और वो तकलीफ़ इसलिए भी कहीं ना कहीं है क्योंकि बिग बॉस जो दिन भर में दसों बार ये गाना गाते रहते हैं, मेरा लाडला मेरा लाडला मेरा लाडला, मेरे लाडले को कॉफ़ी मिली या नहीं मिली तो ये सारी चीज़ें जब वो करते हैं तो जो घर में बाकी लोग हैं उनको बड़ी मिर्ची लगती है। अब ये बात और है कि बहुत सारे लोग रिएक्ट नहीं करते हैं, बहुत सारे लोग बता नहीं पाते कि भाई मुझे मिर्ची लग रही है, लेकिन सारा जो है वो बड़ी ओपन है, वो बड़ी क्लियर है। और इतने दिनों से वो जिस सारा को छुपा के बैठी हुई थी, एक्चुअली ये सारा वही सारा है जिसको हम देखना चाहते थे। और वो सारा ने अपना रूप आज दिखाया है कि देखो मैं यही हूँ और एक्चुअली सारा यही है है ना। वो अभी तक जिस तरीके से खुद के दांत को पीस के बैठ जाती थी, घूट पी के बैठ जाती थी, वो अभी तक फेक कर रही थी। आज जो किया सारा ने वो बिल्कुल रियल था और सारा की रियल पर्सनालिटी वो निकल के आई तो है। तो वहाँ पे सारा को बहुत गुस्सा आया और मैं पहले विवियन की बात कर रही थी। तो विवियन को जिस तरीके से लाडला लाडला बिग बॉस करते रहते हैं तो वहाँ से ऑब्वियस हो जाता है ना, लोगों को प्रॉब्लम होने लग जाती है। और वही वाली प्रॉब्लम सारा को हुई है। सारा वहाँ से फिर तोड़ते फोड़ते हुए चीज़ें, भैया कभी टिश्यू फेंक रही है सारा, कभी पिलो फेंक रही है, कभी कुशन फेंक रही है, कभी कंबल फेंक रही है। तो सारा ने बहुत कुछ आज घर के अंदर फेंका है और उसका सिर्फ और सिर्फ यही कहना था कि सारे के सारे फेक हैं, गलत हैं, झूठे हैं, मैं सच के साथ खेल रही थी, आज सच्चाई से खेल रही थी, लेकिन मुझे किसी ने नहीं समझा। तो इन सब चीज़ों से भाई सारा के ऊपर जो असर पड़ा है वो बहुत बुरा वाला। अब देखो मैं यहाँ पे सारा को क्या कहें, सही कहें या गलत कहें, समझ में थोड़ा सा कम आता है क्योंकि सारा हर्ट थी, लेकिन हर्ट किस बात से थी फिर हमें यही समझ में नहीं आता कि वो हर्ट थी किस बात से। उसको पता था डे वन से कि बिग बॉस के घर में जा रही है। देखो बिग बॉस के घर में जो लोग जा रहे हैं उनको पहले से ये सारी चीज़ों का पता लगा लेना चाहिए कि आप जब घर के अंदर एंटर हो गए ना तो वहाँ पे आप या, या तो बिग बॉस के फेवरेट हो सकते हो, या तो ऐसा भी हो सकता है कि बिग बॉस आपको पसंद ना करें, क्योंकि पिछले सीजन्स में भी हमने ऐसा देखा है कि बहुत सारे कंटेस्टेंट को बिग बॉस बिल्कुल नहीं पसंद करते हैं और उनको बिल्कुल भी भाव नहीं देते हैं। अगर आपने पिछला सीजन देखा हो तो आपको याद होगा अनुराग, अनुराग ही था ना वो बाइक वाला बाइकर जो था, अनुराग, हाँ अनुराग ही नाम था अगर मैं गलत नहीं हूँ तो। अनुराग के साथ कितना बुरा किया था बिग बॉस ने, और अनुराग ने बाहर आके बताया भी था कि भैया घर के अंदर मेरे से शेम ऑन you का बोर्ड लेके और चलवाया भी था। तो ये सारी चीज़ें बिग बॉस ने करी हैं पहले के सीजन्स में भी। हालांकि अभी सारा के साथ कुछ बुरा बुरा नहीं हो रहा है, लेकिन फिर भी सारा अगर इतने में ही हर्ट हो गई तो फिर सारा कैसे चलेगा। तो वहाँ पे अरफीन कहता भी है कि मैंने तुझे समझाया था पहले ही कि तू जा रही है बिग बॉस के घर में, वहाँ बैसनेस भी हो सकती है, और वो सारी बैसनेस देखने को मिल ही गई।
अच्छा ये अरफीन को क्या अचानक से हो गया? अरफीन आके विवियन के पास चिल्ला रहा है कि मेरी वाइफ से बात करने की कोशिश मत करना, उसे झूठे वादे मत करना, तुमने उसे प्यार मोहब्बत की जाल में फंसाया है, तुमने उसे अच्छी अच्छी बातें करी हैं मीठी मीठी बातें करी हैं, और इस चक्कर, प्यार भरी, प्यार मोहब्बत में इस कॉन्टेक्स्ट में बोल रही हूँ कि वो देवर भाभी का एक रिश्ता बनता है। आप गलत मत समझ लेना कि विवियन ने ऐसा बोला है क्या Sara को। नहीं, प्यार मोहब्बत मैं इस कॉन्टेक्स्ट में बोल रही हूँ क्योंकि विवियन ने कहा था कि मैं आपका देवर हूँ और आप मेरी भाभी हो, इस वाले कॉन्टेक्स्ट में मैं बोल रही हूँ। तो तुमने मेरी बीवी को झूठे वादे किए हैं, तू झूठ बोलता है, तू लायर है, तू ये है, वो है, फलाना ढिमकाना, पता नहीं क्या ही क्या बोला उसने। You are horrible man don't mess with my wife ये सारी चीज़ें बोली उसने। मुझे समझ नहीं आया ये अरफीन का क्या था। मतलब तुम्हें कुछ नहीं समझ आया तो तुम आके विवियन पे चढ़ रहे हो। लेकिन हाँ ये भी हम मान सकते हैं कि भाई वो अपनी वाइफ का लॉयल हस्बैंड है तो इसलिए उसको बुरा लगा और वो विवियन पे आके चढ़ा था। विवियन ऐसे शौक था कि भाई तू मेरे ऊपर क्यों चढ़ रहा है? मत चढ़ना मेरे ऊपर। तो ये सारी लड़कियों के बीच में सोता है, वैसे बीच में आया, चाहत ने बोला गलत है। हाँ ये सारी बातें कि तू लड़कियों के बीच में सोता है, ये सब क्या बोल रही थी सारा भाई? ये सब जो वर्ड्स थे ना सारा के, बहुत गलत वर्ड्स थे, बहुत ज़्यादा गलत वर्ड्स थे। वो जिस तरीके से आ, बिल्कुल ऐसे क्या ही मैं बोलूँ, वो मंजोलिका मंजोलिका हाँ वही बन के आई थी आज। आते ही उसने बाहर जिस तरीके से अविनाश के चेस्ट पे भी उसने नाखून वाखून मारे मारे पूरा रेड हुआ था अविनाश का चेस्ट। वो सारी चीज़ें भी हमने देखी। तो क्या कर रही हो सारा घर के अंदर तुम, है? इतना आतंक मचा दिया तुमने, पूरा टाइम का तांडव नहीं, सारा का तांडव बना दिया। चाहत ने भी बोला कि नहीं नहीं, कर तो वो गलत ही रही है। मैंने देखा नहीं है अविनाश को उसने मारा या नहीं मारा, लेकिन हाँ कर तो वो गलत रही है, उसको ऐसा नहीं करना चाहिए। जबकि चाहत अरफीन और सारा के साथ बैठती भी है, लेकिन फिर भी चाहत ने ये चीज़ बोली। बीवी ये जस्टिफाइड, बीवी में जस्टिफाइड। अच्छा सारा ये बोल रही थी कि क्या बिग बॉस में ये सारी चीज़ें जस्टिफाइड है जिस तरीके से वो गलत कर रहा है? मैं बच्चों को छोड़ के आई हूँ, इनको माइंड कोच की ज़रूरत है। <laughs> सारा का ये भी कहना था कि मैं अपने बच्चों को छोड़ के आई हूँ, मुझे पहले ही पता होता कि यहाँ इतनी बहसनेस होती है तो मैं नहीं आती। तो सारा जी आपको पता कर लेना चाहिए था, अगर आपको ऐसा लगता है तो आपको पता कर लेना चाहिए था। बिग बॉस के घर में कुछ भी हो सकता है, यहाँ पे आप बिग बॉस की फेवरेट भी बन सकती हैं और ऐसा भी हो सकता है कि बिग बॉस को आप बिल्कुल भी ना पसंद आए, है ना? तो ये सारी चीज़ें आपको पहले सोच समझ लेना चाहिए था, उसके बाद घर के अंदर आना चाहिए था। अविनाश ने बोला भी कि भैया ये खुद माइंड कोच माइंड कोच बनते हैं दोनों हस्बैंड वाइफ, इन दोनों को खुद माइंड कोच की ज़रूरत है, ये गधे हैं। तो वाकई में भाई माइंड कोच की ज़रूरत तो है ही। और अरफीन अपनी वाइफ को संभाल ही नहीं पा रहा था। क्या कर रहे हो अरफीन? तो तुमको थोड़ा संभालना चाहिए, अपनी वाइफ को बोलना चाहिए कि शांत रहो सारा। श्रुतिका is breaking down. अच्छा श्रुतिका का ये कहना था, वो बाहर आके सबको समझा रही थी कि गाइस प्लीज़ आप लोग शांत हो जाओ, यानी कि अविनाश, ईशा और एलिस, कि तुम लोग शांत हो जाओ, वो बहुत ज़्यादा हर्ट है, वो बहुत ज़्यादा ब्रेकडाउन हो रही है, तो उसको She is completely lost her mind ऐसा बोलने की कोशिश कर रही थी श्रुतिका। अच्छा श्रुतिका का मुझे आज समझ में नहीं आया, जब सारा आके बाहर बैठी अविनाश के पास, वो continue Sara don't do Sara don't do Sara don't do this क्या कर रही थी श्रुतिका? श्रुतिका का पॉइंट पॉइंट ऑफ़ व्यू बड़ा सही लगता है हमें, लेकिन आज के चीज़ में ना मुझे भी थोड़ा सा ओवर लगा कि सारा क्यों श्रुतिका क्यों करना है? वो सारा कोई बच्ची तो है नहीं, है ना? कोई बच्ची नहीं है कि उसको इतना तुम कर रही हो कि वो बिल्कुल अविनाश के पास मत बैठे। मतलब बिना मतलब कि श्रुतिका की चिकम चिल्ली लग रही थी, जो कि बाद में करण ने डिकोड भी किया और रजत ने भी डिकोड किया कि श्रुतिका कर क्या रही थी, इसकी ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं थी, वो कुछ नहीं करती वहाँ पे। वहाँ पे आ, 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 इनका कहना था श्रुतिका का कि मैं मेरे हिसाब से कर रही थी, जो मुझे सही लगा मैं कर रही थी। तो हाँ इस बात को हम मानते हैं कि श्रुतिका तुम अपने हिसाब से सही कर रही थी, लेकिन हमें नहीं सही लगा। हमें भी यही लग रहा था बाहर बैठे ऑडियंस को भी कि श्रुतिका क्यों ही सारा को मना कर रही है। सारा को बोलने दो ना भाई, मुँह से ही तो बोल रही थी सारा उस टाइम, बोलने दो, बोलना तो अलाउड है ही, हाथ पर उठाना नहीं अलाउड है, मुँह से तो आप बोल ही सकते हो। और बड़े प्यार से बात कर रही थी श्रुति आ, सारा, हालाँकि वर्ड्स उसके बहुत गंदे थे लेकिन प्यार से बोल रही थी। वहाँ पे उसने करण को रिप्लाई किया कि आप बैठ के पॉपकॉर्न खाओ, आपको ऐसा लगता है कि आप यहाँ पे पिक्चर देखने के लिए आए हो, आप टेबल लगा लेते हो, चेयर लगा लेते हो और ऐसा लगता है कि आप मूवी देख रहे हो या कोई बैठ के टीवी सीरियल देख रहे हो, आराम से बैठे रहते हो, बाहर किसी की फाइट चल रही है, कोई धक्का धुक्की कर रहा है, आपको कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो ये बात करणवीर मेहरा हम भी रियलाइज़ करते हैं कि आप ऐसा क्यों करते हो, आपको हर बार ये लगता है कि कोई बड़ा मुद्दा थोड़े ही है। तो घर में बड़ा मुद्दा होगा क्या, ये बता दो हमें, घर में इससे बड़ा मुद्दा क्या होगा? है आपको किसी की प्रॉपर्टी हड़पनी है यहाँ पे, उस पर आप फाइट करोगे क्या? कौन सा मुद्दा ढूंढ रहे हो आप? यही मुद्दे होने हैं यहाँ पे। यही कभी खाने पे लड़ाई होगी, कभी वॉशरूम पे लड़ाई होगी, कभी आज विवियन का सिगरेट जिस तरीके से फ्लश कर दिया रजत ने, उस पर लड़ाई होगी। तो इन्हीं सारे मुद्दों पे लड़ाई होनी है। तो अगर आप इन मुद्दों को छोटा मुद्दा समझ रहे हो तो फिर वही रवि किशन वाली बात के बड़े मुद्दे आपसे हो नहीं रहे हैं, छोटे मुद्दे पे आप लड़ोगे नहीं तो फिर आप दिखोगे ही नहीं। हालाँकि आज आपने कुछ चीज़ें अच्छी भी करी हैं, जिस तरीके से अब वो टाइम गॉड वाले टास्क में कर रहे थे, आ, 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 जिस तरीके से जैसे ही विवियन की नज़र हटी, आपने दोनों हाथ से उठा के और जोर लगा के वो जो लठ था उसको पटकने की कोशिश करी है, वो बड़ा अच्छा था, क्योंकि आपने सोचा कि विवियन तो देख नहीं रहा, मैं इतने में कर देता हूँ, और आपने किया भी, विवियन ने देखा भी नहीं और दिग्विजय ने भी नहीं देखा। तो ये सारी चीज़ें, और आपका हाथ वहाँ टच हो रहा था, दूसरा वाला जो हाथ है आपका वो, वो जो थी, वो क्या बोलते हैं, स्टिफर या स्टेफर, उस पर टच हो रहा था, प्रॉपर टच हो रहा था। लेकिन वही बात है ना, जैसे ही आपने देखा कि विवियन देख रहा है, आपने एक सेकंड में हाथ हटा दिया। तो चलो ये आपके स्मार्ट मूव्स हो सकते हैं, इसको हम स्मार्ट मूव ही मानते हैं, हम ये नहीं मानते कि आप चीटिंग कर रहे थे। लेकिन हाँ, ये हमें रियलाइज़ होता है कि जब भी घर के अंदर कोई फाइट होती है आपको कुछ फ़र्क नहीं पड़ रहा होता है। आपको अविनाश और रजत की भी फाइट ये लगती है कि यार ये दोनों मेच्योर हैं, ये कॉन्ट्रैक्ट साइन करके आए हैं, ये क्या ही कर लेंगे। अगर कोई कुछ करेगा ही नहीं तो फिर तो दो लोग चार लोग लड़ रहे हैं तो फिर उनको लड़ने दो, वो मार के एक दूसरे का सिर विर फोड़ दें, फिर बीच में लोग बचाने के लिए क्यों जाते हैं।
नो करण थोड़ा सा तो यार एक्टिव हो, क्योंकि तुमसे उम्मीदें हैं। पता नहीं क्यों ऐसा लगता है तुमको देख के कि तुम कुछ करोगे घर के अंदर, लेकिन जब नहीं करते हो तो हमें फिर डिसअपॉइंटमेंट होती है कि ये कर क्या रहा है करण। ठीक है? तो ये वाली चीज़। और वहाँ पे श्रुतिका का जो ये पॉइंट ऑफ़ व्यू था कि तुम पॉपकॉर्न खाने के बैठ जाते हो तो वो बिल्कुल सही था। श्रुतिका वहाँ पे गलत नहीं थी। इस वाले मामले में मैं श्रुतिका को गलत मानती हूँ, जहाँ पे वो सारा को बार बार मना कर रही थी। और सारा तो खैर गलत थी, बहुत सारी जगह पे सारा गलत थी। क्या क्या बोल रही थी वो? बहुत गंदा बोल रही थी भाई साहब। हो, बहुत गंदा बोल रही थी सारा। रजत ने दिग्विजय को चूज़ किया। हाँ अच्छा वहाँ पे आपने अगर देखा हो तो जब ये टास्क चल रहा था टाइम गार्ड वाला, वहाँ पे करण ने कहा रजत से कि रजत तू मुझे चूज़ सपोर्ट करियो अगर मैं टाइम गॉड बनता हूँ। तो वो उसने सीधा कहा कि नहीं भाई, तुम्हें कहा, मैं तो दिग्विजय को करूँगा। तो करण वहाँ पे फिर तुमने कुछ कहा भी नहीं रजत को। तुम चाहते तो वहाँ पे रजत से वन टू वन बात कर सकते थे कि ठीक है भाई, तब तेरे तेरे को भी ज़रूरत लगेगी तो मैं नहीं होऊँगा, है ना? लेकिन तुम फिर भी वहाँ पे कुछ नहीं बोलते हुए नज़र आए। मेरे को पता नहीं क्यों लगता है कि रजत ने तुम्हारी कई बारी उतारी भी है। वो दही वाले मोमेंट पे भी रजत ने क्लियरली बोला कि भाई तुम इंटरफेयर मत करो, मैं देख लूँगा मुझे कौन सी दही खोलनी है, कौन सी नहीं खोलनी है। वहाँ भी तुम कुछ बोल नहीं पाए थे। तो करण, ऐसा दिखता तो है कि तुम बोल नहीं पाते हो रजत के आगे तो तुमको थोड़ा सा सोचना पड़ेगा। मेकर्स कई बारी तुमको जगा चुके हैं, अब मुझे नहीं लगता कि वो भी जगाएँगे, क्योंकि उनको भी पता लग चुका है कि करण कुछ करने वाला तो है नहीं। हाँ अगर चुम के साथ कोई रिश्ता विश्ता बन जाता है तो वो बात अलग है। एक चुम के साथ रिश्ता ही होगा, अदरवाइज़ कुछ भी नज़र तो नहीं आता है बिग बॉस के घर में। अविनाश ने भी माइक उतार दिया। हाँ अविनाश, ईशा और सारा, इन तीनों ने माइक उतार दिया था और उनका कहना था कि भाई हम तो माइक नहीं पहनेंगे क्योंकि बिग बॉस हमारे साथ धक्कम धुक्की हुई है, मेरे बाल वाल खींचे हैं इस लड़की ने, इस औरत ने, और हम माइक नहीं पहन रहे। निकलूँगा तो मैं तुझे भी लेके निकलूँगा। अच्छा ये विवियन और रजत वाली बातें हो रही थी जहाँ पे रजत कह रहा था कि भाई अगर मैं निकलूँगा ना तो तुझे भी निक नहीं निकालूँगा मैं तुझे यहाँ से, इस गेट से निकालूँगा, ऐसा रजत और विवियन ने बोला रजत को, जहाँ पे रजत भाई बहुत गलत गलत वर्ड्स यूज़ कर रहे थे। रजत के जो वर्ड्स हैं ना आजकल बहुत गंदे हो चुके हैं, ये बात तो कहने में कोई दिक्कत नहीं है, बहुत गंदा हो चुका है। अच्छा लास्ट में बग्गा जी समझा रहे थे विवियन को कि ये जो रजत है, पहले स्टार्टिंग में तो ये झगड़े छुड़वाता था दो तीन हफ़्ते बाद में वापस से ये लड़ने लग गया है, ये गलत वर्ड्स यूज़ करने लग गया है। ये सब कुछ करणवीर का किया धरा है कि करणवीर ने उसको चढ़ाया है कि भाई तू अपना रियल सेल्फ दिखा, तू क्यों कुछ बन के घूम रहा है, तू अपनी इमेज सुधारने आया है, लेकिन अभी तू क्यों ऐसा बन के घूम रहा है, तू जो रियल है वो दिखा। देखो करणवीर ने कब कहा रजत को, ये तो हमने नहीं देखा, लेकिन हाँ हमने ये ज़रूर देखा है कि बिग बॉस उसको कंटिन्यू पोक करते रहते हैं। अच्छा डरपोक रजत, अच्छा रजत ने अभी यू टर्न मारा, तो बिग बॉस कहीं ना कहीं पोक करते रहते, ये हमने ज़रूर देखा है। तो अगर हम ये भी माने तो ये हम ज़रूर मान सकते हैं कि रजत इस वजह से भी थोड़ा उभर के सामने आ रहा है क्योंकि खुले में बिग बॉस विवियन को सपोर्ट कर रहे हैं और वो विवियन के अगेंस्ट हो गया है। तो ये वाली चीज़ मुझे समझ में तो आती है। It is his personal coffee अच्छा हाँ ये भी हमने देखा कि फिर सारा मैडम उठी, किचन में गई और उसने कॉफ़ी बनाने की कोशिश की। अच्छा शिल्पा क्यों रोक रही थी वहाँ पे? मुझे समझ नहीं आया। अरे भाई, वो विवियन की कॉफ़ी है तो शिल्पा आप क्यों रोक रही हो? आप क्यों यहाँ पे सबकी मम्मी बनने की कोशिश कर रही हो? कर लेने देती, वो कॉफ़ी फेंक देती या कॉफ़ी पी लेती, कुछ भी करती, लेकिन आपको पता नहीं क्या ही पड़ी थी वहाँ पे। भाई it is personal coffee, तुम क्यों छू रही हो? हाँ और फिर दोबारा से टाइम गॉड जो है अपने विवियन डिसेना बन चुके हैं, ये हम सबको पता लग चुका है है ना? क्योंकि वो जो अपना स्टाफर था वो टूट चुका है दोनों दिग्विजय और करणवीर के चक्कर में। हालाँकि दिग्विजय ने भी बहुत अच्छा खेला है, मैं दिग्विजय को भी अच्छा बोलना चाहूँगी कि उसने भी बहुत अच्छा किया, अपने हिस्से का पूरा उसने अटैम्प्ट किया। करणवीर ने उसको बहुत ट्राई करी मनाने की कि भाई तू मान जा, तू छोड़ दे, मैं बन जाता हूँ, लेकिन वो लड़का माना नहीं। उसका अभी कहना था कि भाई तू बनना चाहता मैं भी बनना चाहता हूँ, मैं भी यहाँ पे एक्सपीरियंस लेने आया हूँ और मैं बनूँगा, एक बारी बनूँगा तभी तो मुझे मज़ा आएगा। तो ठीक किया, मुझे दिग्विजय का स्टैंड सही लगा कि उसने छोड़ा नहीं और उसने लास्ट तक खेला, अपना पूरा जी जान लगा। ये बात और है कि वो टूट जाने के बाद विवियन डिसेना वापस से टाइम गॉड बन चुके हैं, ये वाली चीज़ें। शिल्पा ने सारा को वीडी मुझे झूठा, शिल्पा सबको माइक, हाँ शिल्पा जी सबको माइक पहना रही थी घर के अंदर कि भाई माइक पहन लो, माइक पहन लो, और उसके लिए बिग बॉस ने विवियन को बुलाया और कहा कि ठीक है भाई जो बात बात करनी है ना वो अब वीकेंड के वार पे होगी, यानी कि एकता मैम आ रही है ना, एकता मैम आ रही है और रोहित शेट्टी आ रहे हैं, तो वो लोग क्लास लगाएँगे अच्छी वाली। अच्छा ये एकता मैम आके रजत की क्लास लगा रही है, ये बड़ा सही है। सलमान सर ने क्लास नहीं लगाई, रोहित शेट्टी आ रहे हैं उन्होंने क्लास नहीं लगाई, लेकिन एकता मैम से बिग बॉस वाले क्लास लगवा रहे हैं रजत की। ये मामला मुझे थोड़ा सा वो लग रहा है, दाल में कुछ काला है ऐसा वाला लग रहा है। तो मतलब इसमें भी मेकर्स की सोची समझी चाल है, आप समझ समझदार हो तो घर पे समझते रहना, कमेंट में लिख भी देना कि आखिर एकता मैम से क्यों रजत की क्लास लगवाई जा रही है कि तू अगर मेरे फादर का नाम ले लेता तो मैं, मैं घर के अंदर आके पता नहीं क्या ही कर देती। विवियन की भी क्लास लगाई जा रही है कि विवियन डिसेना आप क्या कर रहे हो, आप आठ साल से आ नहीं रहे थे शो के अंदर, अब आए हो तो बार बार सबको ये जताते रहते हो कि मैं आठ साल से आया हूँ, मैं आठ साल से, सॉरी मैं इतने टाइम से टाइम से इंडस्ट्री में काम कर रहा हूँ। तो इस वाली चीज़ में विवियन की भी क्लास लगाई जा रही है। चाहत का जब वुमेन कार्ड चाहत प्ले करती है कि लड़की के साथ ऐसा हुआ, लड़की के साथ वैसा हुआ, उस मामले को भी पकड़ा जा तो रहा है। हाँ ये बात तो हम भी कहीं ना कहीं नोटिस करते हैं कि चाहत ट्राई करती है किसी भी मुद्दे में कोई ये बनाना कि लड़की के साथ ऐसा हुआ। भाई यहाँ लड़का लड़की नहीं है, दोनों प्लेयर हो तुम लोग, है ना, यहाँ पे लड़का लड़की कुछ नहीं है। जैसे कल उसने करा था, एलिस ने किया था, पूरी ट्राई करी थी उसने रजत के अगेंस्ट बनाने की, रजत भाई ये आपने क्या किया, हालाँकि वहाँ रजत की बिल्कुल भी गलती नहीं थी, ये मैं कहना चाहूँगी।
आ, मुझे पता है मैं गलत, मैंने गलत किया है। मुझे क्यों बोल रहा है? पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर हाँ <laughs> फिर विपिन का एक डायलॉग आता है कि भैया मैं यहाँ सबके टाइमलाइन हिला दूँगा। कन्फेशन रूम में जाके पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर सब कुछ बदल दूँगा। मुझे समझ नहीं आया कि कन्फेशन रूम का क्या मतलब था और क्या टाइमलाइन हिलाने वाले हैं विवियन। क्या कर लोगे विवियन तुम? कुछ नहीं कर पाओगे। अभी रजत बोलता है तुम चुप हो जाते हो और अच्छा ही करते हो। मेरे को लगता है कि विवियन फिर अपनी थोड़ी वो डिग्निटी के चक्कर में भी चुप हो जाता है कि क्या इससे लड़े, क्योंकि रजत कान में बहुत तेज़ तेज़ से आके बोलता है तो वो वाली बात तो थोड़ी सी अजीब लगती है। कान में इतना तेज़ तेज़ कोई बोलेगा तो फिर कान के पर्दे वर्दे फट जाएँगे, है ना रजत? तो कान में नहीं बोला करो। बेचारा कोई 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 सेव करो, तुम आदमी हो, श्रुति करो। एक तो मैंने इतना गंदा लिखा हुआ ना, मैं सच्ची बताऊँ, अपनी राइटिंग में पढ़ नहीं पाती हूँ कि मैंने क्या लिखा हुआ। वैसे मेरी हैंड राइटिंग बहुत खूबसूरत है, लेकिन जब मैं ये लिखती हूँ ना तो मैं बहुत गंदा लिखती हूँ। श्रुति का रॉन्ग सारा हैप्पी नेपी पहना तुमने you need him सूसू करा दो, पॉटी करा दो। हाँ ये सारी चीज़ें सारा बोल रही थी दोनों, तुम दोनों वो खुद नहीं कर पाएगा, तुम जो दोनों जाके करा दो। हाँ ये बहुत गंदा बोल रही थी सारा, ये सूसू पॉटी और ये सारी नैपी पहना तुमने, पैसिफायर, ये सब कुछ बहुत बहुत गंदा था सारा, ये बहुत ही ज़्यादा गंदा था। वहाँ पे शिल्पा जी ने जो लास्ट में बोला ना कि भाई मैं भी बीस साल के बच्चे की माँ हूँ, तो मैं भी समझ सकती हूँ ये बात कि तुम कितना गंदा बोल रही हो, ये मत बोलो। ये चीज़ मुझे शिल्पा जी की सही लगी कि वाकई में यार बहुत गंदा था। सारा बोलने की एक लिमिट होती है, है ना? मुँह से भी तो ऐसा नहीं है कि तुम कुछ भी बोलोगी, कुछ भी मतलब क्या ही बोले, बहुत गंदा बोल रही थी सारा। दिग्विजय जाओ मार लो, आप समझा लो माइंड कोच। हाँ दिग्विजय ने वहाँ पे स्टैंड लिया कि भाई आप तो माइंड कोच हो, आप समझाओ अपनी बीवी को, आप तो अपनी वाइफ को समझा ही नहीं पा रहे हो, क्या कर रही है वो, कुछ भी बोले जा रही है, उल्टा सीधा अनाप शनाप जो मुंह में आ रहा है वही बोले जा रही है, आप समझा क्यों नहीं रहे? तो हाँ माइंड कोच फेल से नजर आ रहे थे आज। आज माइंड कोच का माइंड काम नहीं कर रहा था, उनको भी माइंड कोच की ज़रूरत तो पड़ने वाली है, ऐसा नज़र आ रहा था क्लियरली कि माइंड कोच को कुछ भी समझ में नहीं आ रहा, वो समझा ही नहीं पा रहा है सारा को, लेकिन सारा को समझने को तैयार ही नहीं है। Baby boy you are nothing, you are making him easy Isha, formula दूध पीता है, नेपी चेंज कर दो। हाँ ये बहुत गंदा बोल रही थी भाई सारा, बहुत बहुत गंदा। मैंने ये सारे वर्ड्स लिखे हुए हैं ना, मैं खुद भी नहीं पढ़ पा रही हूँ, मैं आपको पढ़ के क्या ही बताऊँ। करण रजत वाला मैटर मैंने आप सबको बता ही दिया कि वहाँ श्रुतिका ने जो कहा कि तुम बैठ के पॉपकॉर्न खा रहे थे, तो करण ये तो दिखता ही है। हालांकि यहाँ ठीक है तुम नहीं गए, आज वाले टास्क की बात नहीं थी, लेकिन अगर अविनाश और रजत का होता है वहाँ पे तुम जाके खड़े हो सकते हो, वहाँ पे तुम अपना एक स्टैंड ले सकते हो, तुम हर जगह न्यूट्रल नहीं रह सकते हो, क्योंकि न्यूट्रल रहने से फिर ये होता है ना कि तुम बच रहे हो, और जब बचने वाली बात आ जाती है फिर मज़ा नहीं आता गेम देखने का, हमें भी मज़ा नहीं आता, ऑडियंस को भी, ऑडियंस को भी एक स्टैंड लेने वाला बंदा ही अच्छा लगता है।
चुम ने भी कहा कि हाँ श्रुतिका, आज तो तुम गलत थी, तुम इंस्टिगेट ही कर रही थी सारा को जिस तरीके से तुम बोल रही थी। तो चुम का भी ये वाला डिसीज़न यार चुम बड़ी ऑन द पॉइंट होती है, मुझे चुम बड़ी पसंद आती है। वो एक तो कम बोलती है, लेकिन जब भी बोलती है परफेक्ट बोलती है चुम। तो चुम का ये वाला जो स्टैंड है ना, मुझे काफ़ी सही लगता है। कल भी उसने जिस तरीके से कहा कि हाँ ठीक है, आओ छू लो मतलब छू लो इन द सेंस कि आओ खेलो भाई, यहाँ लड़का लड़की कुछ नहीं है, गेम है, खेलेंगे। तो उसका जो एक है ना स्ट्रॉन्ग पॉइंट ऑफ़ व्यू मुझे चुम बहुत पसंद आती है इस मामले में। अविनाश ने बीबी से बात करना चाहते हो? हाँ अविनाश ने भी कहा कि भाई बीबी मैं आपसे बात करना चाहता हूँ, बीबी in the sense Bigg Boss, कि मैं आपसे बात करना चाहता हूँ, मुझे पता है आप मेरे से बात क्यों नहीं कर रहे, आप सारे मैटर पे बात कर रहे हो, टाइम ऑफ़ गॉड कौन बना इस पर आप बात कर रहे हो, आप लोग माइक पहन लीजिए इस पर आप बात कर रहे हो, लेकिन आप मेरे से बात नहीं कर रहे हो क्योंकि आप चाहते हो कि मैं इंस्टिगेट हूँ। आप तब तक वेट करोगे जब तक मैं इंस्टिगेट नहीं हो जाता, क्योंकि आप भी चाहते हो कि मैं इंस्टिगेट होऊँगा और मैं फिर ऐसी गलती करूँगा, फिर दोनों चीज़ें एक बराबर हो जाएँगी, यानी कि सारा की गलती और मेरी गलती दोनों एक बराबर हो जाएगी। लेकिन आज मैं समझ चुका हूँ और हाँ अविनाश का मूव मुझे काफ़ी अच्छा लगा। अविनाश तुम सही समझ रहे थे, बिग बॉस यही चाहते हैं कि तुम भी इंस्टिगेट हो जाओ और फिर तुम कुछ ऐसी हरकत करो ताकि सारा और तुम दोनों एक बराबर हो जाओ। क्योंकि अभी देखो सारा एलिमिनेट नहीं हुई है, हालाँकि ये वाली खबर तीन दिन से चल रही है कि सारा एलिमिनेट सारा एलिमिनेट अभी तक एलिमिनेट नहीं हुई है। अभी कल के एपिसोड में भी देखो क्या कुछ दिखाते हैं, उसके बाद उसको एलिमिनेट करेंगे। क्या कर रहे हो बीबी मेकर्स? हाँ ताकि तुम न्यूट्रल हो जाओ, ताकि सारी चीज़ें न्यूट्रल हो जाए, ऐसा विनाश ने कहा। चीयर लीडर हो तुम दोनों। हाँ सारा का कहना था कि तुम दोनों चीयर लीडर हो, क्यों आज तुम दोनों नहीं चीयर लीडर की तरह लीड करने आओगी? वीडी कन्फेशन रूम में हाँ इनको बुलाया गया कन्फेशन रूम में कि इन लोग को कह दो कि ये जो नियम का उल्लंघन कर रहे हैं मत करें, नहीं तो हम आएँगे ना, मतलब वीकेंड के वार पे, तो फिर हम इनकी बजाएँगे। और अच्छा डर के मारे सारे ही अपना अपना माइक पहन लिए हैं भाई, इनको डर भी तो है ना बिग बॉस का कि बिग बॉस अभी अगला स्टेप क्या ही ले ले, क्योंकि बिग बॉस का लाडला तो सिर्फ और सिर्फ विवियन है, बाकी लोग तो लाडले हैं नहीं। हालाँकि इसका फ़ायदा ईशा को भी मिलता है, एलिस को भी मिलता है, विनाश को भी मिलता है, ये चीज़ें हमने भी देखी तो हैं ही। तो इस तरीके से भाई रहा आज का एपिसोड, जहाँ पे सारा बहुत सारी जगहों पे गलत थी, हाँ कहीं कहीं पे वो ठीक भी थी, जहाँ पे वो ये बोल रही थी कि तुम दोनों चीयर लीडर्स हो अविनाश की। मैं चीयर लीडर तो नहीं बोलूँगी, लेकिन हाँ ये ज़रूर बोलूँगी कि अविनाश कुछ बोलता है तो पीछे से खी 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 तो करती हैं, हंसती तो है ही। तो भाई आज सारा का गुस्सा फूटा हुआ था और उसने बहुत गलत बातें करी हैं। तो एक दो जगह सारा मुझे सही लगी है, बाकी मुझे सारी जगह पे सारा गलत ही नज़र आई है। और अरफीन की बोलती बंद थी, अरफीन को समझ नहीं आ रहा था कि भाई अपनी बीवी को कैसे संभाले। अरफीन, हम समझ सकते हैं कि तुम परेशान तो हो जाते होगे। तो ये वाली सारी चीज़ें हमें नज़र तो आई हैं। चलिए, बाकी कल के वीकेंड के वार का इंतज़ार करेंगे। सलमान सर नहीं आ रहे हैं इस बार वीकेंड के वार पे, जिसका हमें काफ़ी खेद रहेगा, क्योंकि हम चाहते हैं कि सलमान सर ही वीकेंड का वार जो है होस्ट करें, लेकिन इस बार वो नहीं है तो नहीं आएँगे। बाकी एकता कपूर आएँगी, देखते हैं एकता कपूर क्या धमाका मचाती हैं। हालाँकि उन्होंने चाहत की तो क्लास लगाई है, विवियन की भी क्लास लगाई है, रजत के बारे में भी वो कुछ कुछ बोलती हुई नज़र तो आ रही हैं। तो ये सब जब हम एपिसोड देखेंगे ना तब ज़्यादा मज़ा आएगा। वैसे प्रोमोज के बारे में मैं कल दिन में बात करूँगी। तो चलिए अभी अपनी वाणी को यहीं विराम देते हैं और मिलते हैं कल के एपिसोड में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिए।